नमस्कार, वेश्ट टू अंडर में आपका स्वागत है तो इस परकार फ्लोर वाला कुशन आप भी बना सकते हो रोवी फिरी में इसके लिए हमें कुछ टुकडे चाहिए जो सिलाई से बच जाते हैं वो टुकडे चाहिए और इस परकार एक गोला कार चीज ले लेंगे और इसके आकार के हम इन सब को काट लेंगे तो हमने गोला कार काट लिया है अब उनको हम इस परकार फोल्ड करते वे सिलाई कर लेंगे तो हमने ये सिलाई कर रहे हैं और इसको पहले फोल्ड कर लेंगे फिर डबल फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हम इसे सलवट लगाते हुए और इसको सिल देंगे और एक ही कलर के हम छे पीसिस सिल देंगे और फिर उन्हें हम काटके अलग कर लेंगे अब हम सुई से हम इनको पिरो लेंगे और सब को एक साथ पिरोकर और इसका फूल बना लेंगे तो हमने इसको पिरो लिया है और इसका फूल बना लिया है अब कोई नेट का टुकड़ा हो तो हम वह भी ले लेंगे और उसका हम एक फूल बना लेंगे तो हमने एक चोटा सा फूल बना लिया है और पहले इसको पिछे से पक्का कर देते हैं, अब एक मोती लिया है गोल्डन मोती और उससे हम इसको हम इसके उपर लगा देंगी छोटे फूल के उपर और चोटा फूल हमने बड़े फूल पे लगा दिये तो इस प्रपार हमने सारे फूल तयार कर लिये है अब हम एक स्क्वयर फुट में एक कपड़ा लेंगे एक फुट का लगबग स्क्वयर में और इसके उपर सारे फूल रखके हम निशान लगा लेंगे इस परकार चेक में निशान लगिया है अब इसके उपर हम एक कपड़े की लैस बनाके लगाएंगे तो ये हमने एक कपड़ा लिया है इसको हमने लंबी कतरन में काट लिया है और काटने के बाद इसको कुछ इस परकार फोल्ड करके सिल लेंगे हमने फोल्ड करके सिल दिया और उसको पलट रहे हैं तो हम उसको पलट लेंगे तो परकार हमने सारी कतरन सिल के फोल्ड कर लिया जो कि इस परकार है अब इसको हम फ्रिल डालते वे छोट छोटी और जहां हमने निशान लगाये थे हम इसको सिल देंगे तो इस परकार हम इसमें सलवर डालते वे फ्रेल बनाते वे सलाइ कर देंगे तो यह हमने सलाई कर दी है जब हमने निशान लगाए थे उसके उपर और यह फूल हम इस परकार रखके इसको हाथ से सिल देंगे इनको यह हमने सिल दी है इनको और इसके उपर हम दो टुकड़े कपड़े के इसके बराबर के इस परकार रख देंगे जो कि इसका एक किनारा मोड़ा हुआ है और इसको चारो तरफ से हम सिल देंगे दोनों कपड़ों के एक एक किनारी मोड़ी हुए है अब इसको हम पलट लेंगे इसको पलट लिया है पलटने के बाद इसके अंदर हम कुशन डाल देंगे तो यह हमारा कुशन बन गया है यह कुछ इस परकार है यदि यह कुशन अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू